दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका prajapati news में। अगर कोई मरने से नहीं डरता है तो या तो वो झूठ बोल रहा है या फिर वो गोरखा है। दोस्तों ये बात हम नहीं बल्कि भारत के आर्मी चीफ सैम मानेकशॉ का कहना है और उनका कहना बिल्कुल भी गलत नहीं है, क्योंकि कहा जाता है कि गोरखा की ये जवान जब अपनी kukri यानी अपना हथियार निकालते हैं तो बिना किसी को मौत के घाट उतारे वापस उसे नहीं रखते। तभी तो अंग्रेजों से लेकर छोटी आंखों वाले चीनियों तक हर किसी की पतलून गीली हो जाती है गोरखा का नाम सुनकर। लेकिन सवाल यह आता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि भारतीय आर्मी की सबसे मजबूत कड़ी gorkha regiment का recruitment रोक दिया गया। आखिर ऐसा क्यों किया गया और उसके पीछे का मकसद क्या है? आज की इस वीडियो में मैं यानी आपका दोस्त विशाल प्रजापति आपको बताने वाला हूं। बस मेरे साथ वीडियो के बिल्कुल अंत तक बने रहिए। लेकिन हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साइड में बेल आइकॉन भी दिख रहा होगा, उस पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको वीडियो मिले सबसे पहले। दोस्तों हमारे नए army chief general Manoj Pande सितंबर के पहले हफ्ते में 5 दिन के दौरे पर नेपाल की तरफ रवाना होंगे। असल में ये भारतीय आदमी और नेपाल की आर्मी का एक एडिक्शन है जिसमें दोनों को ऑनरेरी टाइटल्स दिए जाते हैं, जैसे कि हम हमारे जनरल हैं, आप भी हमारे जनरल हैं। असल में दोस्तों नेपाल भारत का छोटा भाई है और नेपाल भारत पर बहुत ज्यादा निर्भर भी है। अभी के हालातों को थोड़ा साइड में कर दें तो इतिहास ऐसा कह रहा है कि नेपाल और भारत का बहुत ही अटूट संबंध है। यहाँ तक कि एक वक्त ऐसा भी था जब नेपाल ही बोलता था कि असली हिंदू राष्ट्र हम हैं। तभी तो वहां पर पशुपतिनाथ, भगवान शिव, नंदी, इन सब की पूजा की जाती है, क्योंकि नेपाल में अधिकतर लोग हिंदुइज्म को फॉलो करते हैं। असल में नेपाल में एक ट्रेडिशन है कि आप आओ, आप हमारे जनरल हो, हम आपको ऑनरेरी टाइटल देंगे और आप भी ऑनरेरी टाइटल देना। अभी जो प्रभु शर्मा है, जो नेपाली आर्मी के चीफ है, वो नवंबर में भारत आए थे और उन्हें हमारी तरफ से ऑनरेरी टाइटल मिला। और अब हमारे आर्मी चीफ मनोज पांडे काठमांडू जा रहे हैं तो उन्हें general rank of the Nepal army का टाइटल दिया जाएगा। ऐसे में आप समझ सकते हैं कि अगर भारत में कुछ हुआ तो पूरा नेपाल भारत की रक्षा करने के लिए आगे आएगा और अगर नेपाल को कुछ हुआ तो भारत हमेशा से ही नेपाल के लिए खड़ा है। लेकिन यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि जो अग्निपथ स्कीम है, जिसके तहत काफी ज्यादा विवाद भी हुआ, उसका recruitment नेपाल ने रोक दिया है, जहां हर साल करीब 1500 नेपाली लोगों को gorkha regiment में लिया जाता है। ये गोरखा बहुत ही ज्यादा बहादुर होते हैं, जिन्हें नेपाल किंगडम की रीढ़ की हड्डी कहा जाता है। इन्हीं की वजह से नेपाल किंगडम इतना ज्यादा ग्रो कर पाया था। सबसे पहले महाराजा रणजीत सिंह ने उनको पहचाना और 1809 के करीब इनको सेना में शामिल करना शुरू कर दिया, क्योंकि इतने बहादुर थे कि इनसे कोई नहीं जीत सकता। फिर उसके बाद हम ये देखते हैं कि 1814 में एंग्लो नेपाल वॉर हुई। ये ऐसा वक्त था जब अंग्रेज धीरे धीरे भारत में फैलते जा रहे थे और मराठा राज लगभग खत्म हो चुका था।
साउथ वाला एरिया ब्रिटिशर्स के कब्जे में आ चुका था। बंगाल का रीजन पूरा ब्रिटिशर्स के कब्जे में चला गया था। सिर्फ सिख अंपायर बचा था। महाराजा रणजीत सिंह बहुत ही ज्यादा ताकतवर थे, तो उस समय सिख अंपायर पर आंख उठाकर देखना भी ब्रिटिशर्स के लिए आसान नहीं था। लेकिन हाँ, नेपाल का किंगडम बहुत ही ज्यादा ताकतवर था। वो इतना ज्यादा ताकतवर था कि इनको लगने लगा हमें इसे लेना पड़ेगा, हमें तिब्बत तक अपना साम्राज्य फैलाना है। इसलिए 1814 में एंग्लो नेपाली वॉर हुई, जो लगभग 1.5 साल तक चली और फिर 1816 में ये युद्ध ब्रिटिशर्स जीत गए और फिर 1923 तक नेपाल ब्रिटिश का प्रोटेक्टर रहा। लेकिन भले ही ब्रिटिश जीत गए, पर उस समय जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जनरल थे वो नेपाली लोगों की ताकत देखकर पूरी तरह से हैरान हो गए कि कितनी हिम्मत और ताकत के साथ ये नेपाली जवान अपने देश के लिए लड़ रहे हैं, जो अकेले ही दर्जनों लोगों पर भारी है। नेपाली किंगडम के मुकाबले ब्रिटिशर्स के पास 3 गुना ज्यादा बड़ी आर्मी थी, आधुनिक तोप, हथियार सब कुछ थे। लेकिन फिर भी एंग्लो नेपाली वॉर में नेपाली जवानों ने ब्रिटिशर्स के छक्के छुड़ा दिए। ऐसे में ब्रिटिशर्स ने सोचा कि अगर हम इन्हें अपनी तरफ ले आए तो हम बहुत ही ज्यादा ताकतवर हो जाएंगे। इसके बाद हम ये देखते हैं कि नेपाल ईस्ट इंडिया कंपनी और भारत के बीच में एक एग्रीमेंट साइन होता है, जिसके तहत नेपाल के बेखौफ रहने वाले जवान ब्रिटिशर्स और भारत की तरफ से लड़ाई लड़ेंगे। यही वजह है कि gorkha regiment केवल भारत में ही नहीं बल्कि ब्रिटिश आर्मी में भी देखने को मिलती है। जब भारत 1947 में आजाद होता है तो उस वक्त करीब 10 gorkha regiment मौजूद थी। ब्रिटिशर्स ने कहा कि इसमें से 6 रेजिमेंट तुम ले लो और 4 हम ले जाते हैं। भारत मान गया, लेकिन कुछ gorkha के ऐसे सिपाही थे जो ब्रिटिश जाने को तैयार नहीं थे, तो फिर उनके लिए एक नई रेजिमेंट बनाई गई। अभी भी 7 रेजिमेंट हमारे पास हैं और 3 रेजिमेंट ब्रिटिशर्स के पास है, यानी कि अभी भी gorkha regiment को ब्रिटिश आर्मी में शामिल किया जाता है, जिसकी सबसे बड़ी वजह इनकी बहादुरी है। अपने kukri हथियार से दुश्मन का सर कलम करने वाले gorkha कभी भी हारते नहीं है। इनका कहना है कि कायर की तरह पीछे हटने से बेहतर है एक जाबाज की तरह लड़कर अपनी जान दे दो, और इसी सोच के साथ ये दुश्मनों की ईंट से ईंट बजा देते हैं। gorkha के बारे में तो आप समझ गए और ये भी समझ गए कि भारतीय आर्मी में इन्हें शामिल किया जाता है, लेकिन अभी इनका रिक्रूटमेंट रोक दिया गया है। नेपाल के फॉरेन एम्बेसडर नारायण खड़का ने बताया कि अभी जो अग्निपथ स्कीम है ये ट्राई पैराटाइट एग्रीमेंट का हिस्सा नहीं है। आप यहाँ पर एक नई स्कीम लाए हो जिसे हमें देखना पड़ेगा, अपनी पॉलिटिकल पार्टी से सलाह मशवरा करना पड़ेगा, क्योंकि अग्निपथ स्कीम के तहत जो आर्मी के जवान होंगे वो 4 साल बाद रिटायर हो जाएंगे और फिर इसका जो इम्पैक्ट है, इसका जो असर है वो सोसाइटी पर क्या रहेगा, इसके बारे में नेपाल की गवर्नमेंट को सोचने के लिए समय चाहिए। इसलिए नेपाल की गवर्नमेंट का कहना है कि जब तक हम पूरी तरह से सलाह मशवरा नहीं कर लेते, अग्निपथ स्कीम नेपाली सोल्जर्स के लिए सही नहीं है, तब तक gorkha regiment में कोई शामिल नहीं होगा। हालांकि भारत की तरफ से नेपाल को समझाने के लिए पहल की गई, लेकिन नेपाल ने साफ मना कर दिया और कहा है कि जब तक हम पूरी तरह से सोच विचार नहीं कर लेंगे तब तक कोई भी gorkha भारत के gorkha regiment में शामिल नहीं होगा। तो ये था पूरा मामला। अब आपका इसके बारे में क्या कहना है कमेंट में बताइए और इसी तरह की वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल prajapati news को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और हम फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियोस दिख रही हैं, जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें। दोनों देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो बनी है।